आप सभी का स्वागत करते हैं नियुज लाइब में दोस्तों भारती कुस्ति संग यानि की WFI की अध्यक्स ब्रिजभूचर सरण सिंग के खिलाब कारवाई की मांग को लेकर पीछले खपते से देली के जंतर मंतर पर धरने पर बैठे पहलवानों को शमर्थन भी मिल रहा है करने पहुंचे और कस्टोडियल इन्वेस्टिगेशन की मांग किया है उन्होंने कहा है कि अगर इनसाफ मिलने में देरी होई तो सिध्धू जान की बाजी लगा देगा कॉंग्रेस निता ने ब्रेज भूशर सररण सिंग के स्थिपी की मांग करते वे कहा कि अगर आप सच तक पहुंचना चाहते हैं तो कस्टोडियल इन्वेस्टिगेशन कीजिए ऐसा नहीं होता है तो इन सब का कोई मतलब नहीं है क्या कानून उचे लोगों के लिए दोहरे माप दंड रखेगा सबसे पहले तो इस्तिपा देना चाहिए जंतर मंतर पर पहुंचने से पहले नौजोत सिंग सिदू ने ट्वीट करते वे कहा था कि वो इस परदश्यन में शामिल हो रहे हैं ट्वीट में सिदू ने लिखा कि ये जानना की क्या सही और ऐसा ना करना सबसे बड़ी कायरता है F.I.R. में देरी क्यों हुई? F.I.R. को सारोजनी करना ये दरसाता है कि वो हलकी है और सिकायत करता कि सिकायत की बुष्टी नहीं करती है इसके लावा उन्होंने प्रजबुस्टर सिंग को बचाने के लिए पीछे की मंद्शा पर भी सवाल उठाया इसको लेकर उन्होंने कहा तीराधा शंदीग्ध है और मकसद अभिवत की रक्षा करना है क्या चीजे कालिन के नीचे बहा दी गई दिस अधिकारी ने फईयार में देरी की उसके खिलाब IPC की धारा 116 के तहट मुकदमा क्यों नहीं चलाय जा रहा है क्योंकि वो प्रात्मी की दर्ज करने के लिए बाद दे था सिद्धू से सवाल किया आप पॉक्सो अधिनियम के तहट दर्ज मामले गयर जमारती हैं अब तक गिरफतारी क्यों नहीं हुई क्या बड़े और ताकतवर लोगों के खिलाब कानून अलग-अलग है और इसको लेकर अब जो है पहलवानों के शमर्थन में तमाम नेता हैं पपु यादो से लेकर अर्बिंद के जिरिवाल से लेकर चंदर शेखर आजाद से लेकर तो अब नवजोट सिंग सिद्धू भी पहुँच कर वहाँ पर पहलवानों के शमर्थन में अपनी बात कही और भारती जन्ता पार्टी पर हमला बोला है बाकि जिस तरीके से य अलवान धन्ना परदेशन कर रहे हैं उसको सरकार जो है एक्शन लेन में उनकी नाच सुंघी हुई है इस पर अपकी क्या रहा है बटाइए कमेंग बाक्स में धन्यबाद